नमस्कार दोस्तों सागत है आप सबका मेरे न्यू ब्लोग में देखिए दोस्तों आज जो है हम यहां पे आए हैं यह पगीचा है जहां पे आम की पेड़ लगे हैं और जो है वह अच्छा लगता है दोस्तों है कितना देखिए पुराने पुराने पेड़ है इस पेड़ में देखो जड़े तक निकल आई है तो आम के पेड़ में आम के पेड़ में तो माद पाहिली वारिये सब जड़े देख रहे हैं जो यह है इस पे यह कोई कोई बेल है क्या है हमें लग रहा है कि कुछ है सही है पू यह कर भी है जानुरों के खिलाने के लिए जो है ना बोके रखा हुआ है अब दोस्तों यह देखो यह जो है बहुत अच्छा लग रहा है सारे तरह के पेड़ है इसके अंदर यह देखे गन्ना चलिए हम आपको गन्ना भी दिखा दें साथ में यहां पर गन्नी भी लगे हुए है गन्ना मुजे पहुत पसंद है लेकिन जुकी अब एक दात मेरा थुरो दर्द कर रहा है इसलिए हम गन्ना आज नहीं छूज पाएंगे यह देखे यह देखे देखे दस्तों गन्ना गन्ना है नंना अच्छा लगता है किसीने लकडी जो है रखी हुई है घर ले जाने के लिए जिनका बगीचा है वह लग रहा है उन्हीं लोगों ने रखा होगा तो दूस्तों तो एक आदमी बभीच होता है तो बड़ा अच्छा लगता हैं ऐसा रगता इसी में रहो लेकिन यहां पर यह दिखिए यह खेट में जो है यह हूं वह आए यह हूं है यह हूं है यह है यह देखिए उधर सारा सब चीजे जो है यहां पर इस तरह से देखिए यह दूर तके सब चीजे जो है अच्छी है और अच्छा लगता है घूमने फिरने में प्रकत की जो चीजे होते हैं बहुत सुन्दर होते हैं और सेहत के लिए बहुत अच्छी होते हैं इसलिए हमको इनको सजो कर रखना चाहिए आम की फसल में आम खाये जाएंगे कठेल के पेड़ कठेल खाये जाएंगे पर लोग जो है आजकल पेड़ काटते बहुत है वसी यही वह है यह एक मजार है यह मजार है मजार है दूस्टों यह देखिए यह जो है यह जो है जय है यह जोबंबा यस इसको कहते हैं पहले चोटे थे पानी चला करता ठाथ और अगे टी से होती थी यह किना आप जो है सब घ्रता दिए JUST इसाब खता म कर दीए गजी आता हैं दो 한 गार्मेंट ने स्लोले इसफ़े फॉर्वर्वेडďने ज़ह इसमें पानी नहीं देती है इसले जवर्वेड si 大家好 ऑपD अब जो है इस पर कोई पानी वानी नहीं आता है लोग जो है प्रैशना ट्यूबेल्स इससे चाहिए हैं इस नहीं है यहां पर आपन पर जिस फिरे देखिए है कि यह देखिए है यहां कि फेह को आई इस पर जामून का पेड़ है झाल झाल